नमस्कार, मैं हूँ नंदनी। आप देख रहे हैं हमारा शो कल आजकल। आइए नजर डालते हैं मुख्य खबरों पर। आर्यन खान के बाद अब अनन्या पांडे और चंकी पांडे से कर रही है एनसीबी पूछताछ। एनसीबी कल सुबह 11 बजे फिर करेगी पूछताछ। Hockey men's junior world cup में किसी भी टीम को हल्के में नहीं लिया जा सकता, चीफ कोच ग्राहम रीड ने कहा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, विरोध किसानों का अधिकार है, लेकिन सड़कों को अवरुद्ध नहीं किया जा सकता। बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी 28 अक्टूबर से करेगी गोवा का दौरा। congress ने मुझ पर भरोसा न कर अपने हितों को नुकसान पहुंचाया, पंजाब को अस्थिर व्यक्ति सिद्धू के हवाले कर दिया, अमरिंदर सिंह ने कहा। प्रियंका गांधी ने कहा, मेरे साथ फोटो खिंचवाने वाली महिलाओं के खिलाफ आदित्यनाथ सरकार की कार्रवाई की योजना बना रही है। अगर मेरे साथ तस्वीरें लेना गुनाह है तो मुझे भी सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि सरकार को इन मेहनती और वफादार पुलिस कर्मियों का करियर खराब करना शोभा नहीं देता। केरल में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 8,733 नए केस सामने आए हैं, तो वहीं 118 लोगों की जान गई। भारत बुधवार को मास्को प्रारूप बैठक में अफगानिस्तान में सत्ता में तालिबान की नई वास्तविकता को मान्यता देने वाले 10 देशों के बयान में शामिल हुआ। भारत अब शीर्ष 15 रक्षा उत्पाद निर्यात देशों में शामिल है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा। भारत चीन के खिलाफ अपनी मास्क क्षमता और रक्षात्मक आक्रामक रणनीति का बहुत चालाकी से इस्तेमाल कर रहा है। शेयर बाजार हरे निशाने पर सेंसेक्स दो सौ अठानवे अंकों की तेजी के साथ कल खुला। चार धाम की यात्रा की फिर से हुई शुरुआत, बारिश शुरू होने से पहले ही अलर्ट थी एजेंसियां। bjp और एंटी ड्रग्स एजेंसियां मुंबई में आतंकवाद फैला रही है, एनसीबी के नवाब मलिक का बयान। कश्मीर जोन पुलिस ने अत्यावश्यक मामलों के लिए हेल्पलाइन नंबर स्थापित किया। ड्रग्स मामले में मुंबई कोर्ट ने आर्यन खान समेत आठ आरोपियों की न्यायिक हिरासत 30 अक्टूबर तक बढ़ाई। सिंधु बॉर्डर पर एक और किसान की मौत, हार्ट अटैक बताई जा रही है वजह। भिंड एमपी में मिराज 2000 लड़ाकू विमान की दुर्घटना होने से पहले ही पायलट सुरक्षित बाहर निकल आए। दक्षिण कोरिया ने पहला घरेलू निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट का असफल परीक्षण किया। जापान में आया 5.8 तीव्रता का भूकंप, सुनामी का कोई खतरा नहीं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गुरुवार को सैंतालीस पॉइंट चौदह लाख केंद्र सरकार के कर्मचारी और अड़सठ पॉइंट बासठ लाख पेंशन भोगियों को लाभान्वित करने के लिए महंगाई भत्ते और महंगाई राहत को तीन परसेंट से बढ़ाकर इकतीस परसेंट कर दिया है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।